आप सभी को जय हिंद। इस वीडियो में दो चर्चाएँ मैं करने जा रहा हूं। पहली जो चर्चा है वो ये कि प्री क्यों नहीं निकलता है या प्री निकालने में दिक्कत क्यों होती है। दूसरी चर्चा यहां पर प्री से रिलेटेड जो कोर्स है HIND ACADEMY के जो अभी लॉन्च हो रहे हैं उनकी चर्चा यहां पर की जानी है। तो सबसे पहले ये मैं आपको बता दूं, क्योंकि आप बाद में कहें कि ये कोर्स के लिए है, पर कोर्स तो इसमें बताना ही था, पर मुझे लगा कि साथ ही साथ इस वीडियो में ये भी आपसे चर्चा कर ली जाए कि समस्या क्यों जाती है प्री को निकालने में। प्री को निकालने में समस्या इसलिए जाती है क्योंकि आप देखेंगे कि ये चार चीजें जो हैं वो हमेशा क्या करती हैं, बाधाएं बनती हैं प्री में। पहली जो बाधा या जो समस्या है वो है नोट्स का दुष्चक्र। ये क्या है नोट्स का दुष्चक्र, अभी आप समझोगे। आप लोग अपने आप को देखोगे तो आप इस दुष्चक्र में फंसे हुए पाओगे। दूसरा, सिलेबस पर विश्वास। अब आप कहोगे सिलेबस पर विश्वास कैसे आप कह सकते हो कि ये समस्या है? मुझे पता है कि आप कितना विश्वास करते हो कितना नहीं करते हो। तीसरा आपका है सोर्स। आप कहोगे अब इसमें क्या समस्या है, वो भी मैं आपको भी बता दूंगा। चौथी जो समस्या है वो प्रैक्टिस। तो ये वो जो चार समस्याएं हैं जिनकी वजह से प्री नहीं निकलता, अगर आप इन पे क्या करेंगे, काम करेंगे और सुधार करेंगे तो आप यकीन मानो कि आपको बहुत ज्यादा समय नहीं लगेगा इंप्रूवमेंट करने में, और आप देखोगे कि आप प्री में बहुत अच्छा करने लगे हो। नोट्स का दुष्चक्र। अब देखो, मैं तो टीचर भी हूं और एकेडमी को भी रन करता हूं, तो मुझे पता है कि कंटेंट कैसे बनता है सब जगह पर और मेरे यहां पर भी, और अधिकतर लोग कैसा उसको बनाना चाहते हैं। होता यह है कि जब अगर नोट्स को सामान्य बनाया जाता है, हड़बड़ाहट में बनाया जाता है, बस तुमको दे देना है, ठीक है, बहुत ज्यादा डिमांड आ रही है, बच्चे मांग रहे हैं, आप मना नहीं कर पा रहे, पैसे कमाना है, तो होता यह है ए नोट्स बी नोट्स को देखता है, बी सी को देखता है, सी डी नोट्स को देखता है, इस तरीके से चार पांच नोट्स उठाते हैं लोग बाग और नोट्स बनाना शुरू कर देते हैं और फिर आपको दे देते हैं। उसी से टीचर पढ़ता है, उसी से फिर आप सेल्फ नोट्स बनाते हो, फिर वापस से कभी वो ए नोट्स के रूप में फिर प्रेजेंट हो जाते हैं। यहां पर A notes, B notes, C notes, D note, teacher के नोट्स, सेल्फ नोट्स, ये समस्या है क्या? नहीं, ये तो होना ही चाहिए। कोई भी टीचर पढ़ा रहा हो या किसी दूसरे एकेडमी के नोट्स हैं, उनको देखने में कोई हर्ज नहीं होता है, सबका देखना चाहिए, क्योंकि वो सबका क्या है, MPPSC के लिए बना है और हर कोई यही चाह रहा है कि सिलेक्शन के लिए हो। पर इन नोट्स में समस्या क्या हो गई है? नोट्स में समस्या ये हुई है कि यहां पर बुक जो है उसका अभाव है, उसको डस्टबिन में डाल दिया गया है।
अगर ए नोट्स बन रहा है तब भी बुक को देखना चाहिए, बी नोट्स बन रहा है तब भी बुक शामिल होनी चाहिए, सी बन रहा है तब भी, डी बन रहा है तब भी, और टीचर पढ़ा रहा है तब भी बुक को शामिल होना चाहिए। यहां यह भी बड़ी समस्या है, टीचरों को बोलना पड़ता है, मुझे खुद बोलना पड़ता है कि आप बिना बुक पढ़े आप पढ़ाने नहीं जाएंगे। वो कहते फिर लेक्चर नहीं हो पाएंगे, कोर्स कंप्लीट नहीं हो पाएगा। मैंने कहा ऐसा कराने का मतलब भी नहीं है कि टीचर ने बुक ही नहीं पढ़ी है। बोले ऐसा कहीं नहीं पढ़ा जाता, बहुत कम लोग हैं जो करते हैं, फिर इसी में उलझे रहेंगे। मैंने कहा टीचर का प्राइमरी काम, जो पहला काम है वो यही है, बुकों को पढ़ना और उनके सोर्स बच्चों को बताना कि यहां से इसको पढ़ा गया है, यहां से इसको समझा गया है, उसको फिर आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग, सिलेबस के अकॉर्डिंग हमने आपको रिप्रेजेंट किया हुआ है। सोर्स का नाम बताने में क्या हर्ज है, कोई भविष्यवाणी थोड़ी करना है कि बिना किसी सोर्स के बता दो। तो मैं तो आपको बताता हूं कि भाई ये वाली किताब है, उसमें से ये पढ़ा गया है, उसके बाद आपको ये दिया गया है। पर यहां पर आप देखेंगे कि ये दुष्चक्र शुरू है। उसमें हो क्या रहा है, उसमें हो ये रहा है कि आपकी मेहनत ज्यों की त्यों लग रही है, पर उस मेहनत का उतना अच्छा रिजल्ट नहीं आता। क्यों? क्योंकि आपके पास जो सोर्स आ रहा है वो इस तरीके से घूम के आ रहा है। अब उस सोर्स में कहीं भी बुक शामिल नहीं है। कहीं भी का मतलब ऐसा नहीं है कि बुक से आप बने ही नहीं है, पर ऑथेंटिक सोर्स और बुक को निचोड़ के नहीं बनाया गया है। अभी कुछ दिन पहले मैंने जब रियासतों की क्लासें ली तो उसमें यही मैंने देखा कि किताबों को भी देखा गया है, पर उन किताबों को भी आधा अधूरा देखा गया, उसको उतनी बारीकी से नहीं देखा गया कि यहाँ क्या क्वेश्चन बन सकता है, क्या आ सकता है, इसको और कैसे इंप्रूव किया जा सकता है। नहीं, इतना मिला इतना दे दो, अब स्टूडेंट का काम वो जाने, बस वो मांग रहा है इसलिए तुरंत दे दो। हाँ, यहां पर आपकी भी गलती है, आपको इतनी समझ होनी चाहिए कि अगर अच्छी चीज होती है तो उसमें थोड़ा सा समय लगता है, तो सामने वाले पर कभी भी इतना प्रेशर मत डालो कि वो आपको ऐसा करे, इधर से कॉपी, उधर से कॉपी, उधर से कॉपी आपको दे दे। तो आपको थोड़ा सा समय देना चाहिए। क्यों? क्योंकि आप मेहनत करेंगे, ऐसा नहीं हो कि वो मेहनत गलत जगह लग जाए और फिर आखिरी में क्या मिले, शून्य बटे सन्नाटा। तो एक गलती यहां पर होती है, आप इस दुष्चक्र में घुस जाते हो और फिर आपको लगता है ये बेस्ट था, फिर लगता है ये बेस्ट था, फिर लगता है ये बेस्ट था, फिर ये बेस्ट था, फिर ये बेस्ट था, फिर ये बेस्ट था, और आप यही बेस्ट बेस्ट करते करते पांच दस सोर्स को इकट्ठा कर लेते हो, ना पर ये पढ़ पाते हो, ना वो, ना ये और ना ये और ना ये, और आखिरी में एग्जाम आ जाता है और सब तैयारी धरी रहती है। फिर आखिरी में यही कहते हो कि इस बार प्री फिर दो नंबर से रुक गया, ये वाला क्वेश्चन बना नहीं।
सिलेबस पर विश्वास। आप लोगों को एक आदत लग चुकी है, वो मैं ये देखता हूं कुछ भी पढ़ने की। अगर कोई अच्छा एग्जाम होता है तो उसका सिलेबस होता है, MPPSC अच्छा एग्जाम है उसका भी सिलेबस है, और अच्छे स्टूडेंट वो होता है जो सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ता है, सिलेबस को समझता है, उसकी रिक्वायरमेंट को समझता है। आप देखो 2024 का पेपर है, सबको टफ लगा, कट ऑफ भी हाई गया, वहीं पर आप इसके प्रश्न को उठाओ और आप अपने सिलेबस को उठाओ। अगर यहां पर आपको नहीं दिख रहा होगा तो मैं बोलूंगा उसको एक बार सुन लेना। पहला प्रश्न यहां पर है, मनुष्य में गुणसूत्र संख्या 21 की ट्राइसोमी के कारण होने वाला विकार। प्रश्न है, कठिन है, आपको ऐसा लग सकता है, पर अगर आप यूनिट सेवन में देखेंगे तो पहली लाइन में ही लिखा हुआ है अनुवांशिक रोग। मतलब सिर्फ और सिर्फ आप अपने सिलेबस पर ट्रस्ट करते, पहला काम तो यही है, दूसरा काम एक्स्ट्रा का होता। पहला काम सिलेबस होता है, दूसरा काम एक्स्ट्रा करना होता है। पर आप क्या करते हो, पहले एक्स्ट्रा करते हो, दूसरे पर सिलेबस, सिलेबस को रखते हो। अनुवांशिक रोग, अगर आप सिर्फ अनुवांशिक रोगों की लिस्ट पढ़ते, क्योंकि प्री में पढ़ना था तो आपको पता है प्री में कैसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो अगर आप एक डेढ़ पेज की अनुवांशिक रोग की लिस्ट पढ़ोगे तो आपसे ये क्वेश्चन बनते हुए दिखेगा। यह है सिलेबस पर विश्वास। दूसरा क्वेश्चन, राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति 2017, सिलेबस में देखो स्वास्थ्य नीति, फिर दूसरी लाइन से क्वेश्चन बना, पर आपने एक्स्ट्रा करने के चक्कर में स्वास्थ्य नीति को छोड़ा, फिर क्वेश्चन में गोते लगाते रह गए। तीसरा क्वेश्चन है, किस दाल का लगातार सेवन करने से लेथाइरिज्म नामक रोग हो जाता है? फिर यहां पर संक्रामक रोग या अन्य रोग जो हम पढ़ेंगे वहीं पर स्वास्थ्य नीति में। तो वापस से तीसरा क्वेश्चन भी सिलेबस से। चौथा क्वेश्चन है, वर्ष 2017 में इसरो किस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल के द्वारा एक ही फ्लाइट में 104 सैटेलाइट सफलतापूर्वक लॉन्च किए? सबसे ऊपर की लाइन पढ़ो, भारत के प्रमुख वैज्ञानिक संस्थान एवं उनकी उपलब्धियां। बहुत सारे वैज्ञानिक संस्थान हैं, पर आप सभी जानते हो कि अगर बहुत सारे हैं पर उसमें इसरो, डीआरडीओ, वार्क, कैट, ये चार ऐसे संस्थान हैं जो सबसे महत्वपूर्ण हैं। तो अगर सिलेबस की पहली संस्थान को बस आपने अच्छे से किया होता तो ये भी क्वेश्चन बन रहा होता। फिर आ, ओजोन परत की मोटाई को डैश डैश में मापा जाता है। अगर आप इसको प्रदूषण में शामिल करते तो भी बन जाता, विज्ञान के सामान्य वाली शाखाओं में या प्रारंभिक ज्ञान में डालते तो भी आपसे बन जाता। मनुष्य शरीर में ग्रीवा कशेरुकाओं की संख्या होती है। प्रश्न देखो, मानव शरीर संरचना से।
फिर प्रश्न है, मंगल ग्रह के लिए भारत का पहला अंतर्गृहीय मिशन किस वर्ष में सफलतापूर्वक लॉन्च किया? उपग्रह एवं अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी, ये। और फिर नेक्स्ट पढ़ो, अंतरिक्ष विज्ञान के क्षेत्र में भारत की उपलब्धि। तो अंतरिक्ष विज्ञान के क्षेत्र में भारत की उपलब्धि में आप पढ़ोगे तो दूसरे तीसरी लाइन पर आपको ये वाला प्रश्न मिलेगा। कहीं से भी पढ़ो, आप अभी सर्च कर लो ये, और आप देखना कि आपके सात प्रश्न सीधे के सीधे सिलेबस से आए। पर आप क्या करते हो, आप एक्स्ट्रा में सबसे पहले उलझते हो कि एक्स्ट्रा कैसे किया जाए, ये तो कर ही लेंगे। बी नोट्स कब मिलेंगे, सी नोट्स कब मिलेंगे, डी नोट्स कब मिलेंगे, ए नोट्स कब आएंगे। फिर देखो आगे और देखो आगे इसके पूरे प्रश्न आप देखोगे जितने दस के दस। हाँ ये है ना, भारत सरकार ने जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम कब पारित किया? प्रदूषण में जल प्रदूषण पढ़ो और उनका प्रबंधन पढ़ो, सिर्फ इतना डाल दो प्रदूषण और उनका प्रबंधन, आप देखना पहली लाइन में आपको यही अधिनियम का नाम मिलेगा। सर्च कर लो। सतत विकास लक्ष्य इंडिया इंडेक्स 2018, सीधा लिखा हुआ है एसडीजी, कहां गया ये लिखा एसडीजी। एक जलीय परितंत्र पारिस्थितिकी तंत्र के तालाब में, पारिस्थितिकीय तंत्र ये लिखे, कुछ नहीं, बहुत सारे प्रकार नहीं होते पारिस्थितिकी तंत्र के, तीन चार होते हैं, उसमें से एक क्वेश्चन ही आ गया। मतलब क्या कि 10 के 10 प्रश्न आपके सिलेबस की लाइन से, और अगर उसको पहले पेज में पढ़ोगे तो पहले पेज में A notes, B notes, C notes, D notes, HIND ACADEMY के नोट्स, कहीं के नोट्स की जरूरत नहीं है। आप सीधा डालो पारिस्थितिकी तंत्र, उसके प्रकार आप सर्च करोगे एक पेज में, और आप खुद भी बनाओगे तो भी बन जाएगा। प्रदूषण और प्रबंधन डाल दो, सर्च करो प्रदूषण और उनका प्रबंधन, पहला ही आपको अधिनियम मिलेगा। प्रबंधन में पहला सरकार के द्वारा अधिनियम बनाया गया इस प्रदूषण के प्रबंधन के लिए। ये डालो मानव शरीर संरचना ग्रीवा वाला, भारत की अंतरिक्ष विज्ञान के क्षेत्र में भारत की उपलब्धियां, सर्च करो अभी और आप देखोगे आपको मंगल सबसे पहली हेडिंग मिलेगी उसमें। इसका मतलब क्या था कि जब 10 प्रश्न वो हमसे सिलेबस से पूछा तो एक्स्ट्रा हमने पहले क्यों किया? पर आप सभी को पता है कि इसमें से आपने कितने प्रश्न गलत किए हैं। यही होता है अपनी लीड को छोड़ देना। यहां आपको लीड मिल रही थी ना 10 में से 10 प्रश्नों की, क्योंकि जो कठिन आउट ऑफ आएंगे तो वो तो आएंगे ही।
तो यहाँ तो दस बटे दस किया जा सकता था, संभव था अगर आप सिलेबस पर विश्वास करते, पर नहीं, आपको एक्स्ट्रा करना था। आपको B notes, C notes, D notes, teacher notes, self notes, पता नहीं क्या क्या, कौन कौन से नोट्स देखने थे। उस चक्कर में क्या हुआ, आपने अपनी लीड खो दी। क्यों? क्योंकि ये दस में से दस आ गए, अच्छी बात है, पर ऐसा थोड़ी होगा कि हर जगह दस में से दस ऐसे ही आ जाएँगे। पर हां, अस्सी क्वेश्चन आपके ऐसे ही आएँगे, आप उनमें लीड छोड़ देते हो, बीस क्वेश्चन में हमेशा लीड लेने के लिए घूमते रहते हो जो आपके बस में ही नहीं है। ये दूसरी गलती होती है, इसलिए प्री नहीं निकलता है। आप इसको सुधारो, आप देखना ऑटोमेटिक आपका इंप्रूवमेंट होने लगा। पढ़ने का तरीका, ठीक है। तीसरी गलती, ये पढ़ो मध्य प्रदेश का भूगोल, ये आपका सिलेबस है, पढ़ो क्या लिखा है। वन, वनोपज, नदियाँ, पहाड़ियाँ और पठार, जलवायु, ऋतुएँ, तापमान, वर्षा, प्राकृतिक संसाधन, मिट्टियाँ, प्रमुख खनिज संसाधन, प्रमुख फसलें, जल संसाधन, सिंचाई और सिंचाई परियोजनाएँ, ऊर्जा के पारंपरिक और गैर पारंपरिक स्रोत, मध्य प्रदेश के प्रमुख उद्योग, जनसंख्या वृद्धि, वितरण एवं घनत्व, नगरीकरण लिखा है। अब आप यहाँ पर देखो, आपसे क्वेश्चन क्या पूछा, विंध्य स्कार्पलैंड का दक्षिणी भाग क्या कहलाता है? सबसे कठिन लगा। क्यों लगा? किताब पढ़ी नहीं थी, बी नोट्स पढ़ी थी, और बी नोट्स बनाने वाले ने भी किताब नहीं पढ़ी, सी नोट्स बनाने वाले ने भी किताब पढ़ी, उसने बी नोट्स और ए नोट्स पढ़े थे। डी नोट्स वाले ने भी किताब नहीं पढ़ी क्योंकि उसने ए, बी और सी नोट्स पढ़े थे। भाई मध्य प्रदेश में पर्वत पढ़ रहे हो, पहाड़ियाँ या पर्वत, कितने पर्वत हैं मध्य प्रदेश में बताओ मुझे जरा। दो ही पर्वत हैं मुख्य रूप से, और दो में से उसने एक से क्वेश्चन पूछ लिया, आपसे बना नहीं। इसका मतलब क्या निकालोगे कि भाई पचास साठ पर्वत होते फिर उनको पढ़ना होता तो संभव था कि छूट गया हो। दो ही पर्वत थे फिर भी डिटेल में विंध्य स्कार्पलैंड नहीं बन रहा है। पाँच दस बीस पचास पर्वत होते, विश्व के पूरे पर्वत पढ़ने होते इस यूनिट में। इसमें साफ लिखा है मध्य प्रदेश का भूगोल, उसकी पहाड़ियाँ, पर्वत दो प्रमुख है, उसमें से उसने एक में पूछ लिया, सतपुड़ा और विंध्य ही ना है प्रमुख मध्य प्रदेश में, और उसने विंध्य में पूछ लिया दूसरे से ही, और वो भी नहीं बन रहा। कारण क्या है? कारण यह है कि पढ़ने का तरीका गलत है। देखो तरीका कैसे गलत होता है। ये क्या लिखा सबसे नीचे, जनसंख्या वृद्धि, वितरण, घनत्व, नगरीकरण।
अब मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा, मध्य प्रदेश में डैश डैश जनसंख्या वृद्धि के साथ इंदौर सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि वाला जिला रहा है। सांसें फूलने लगी, छह लाख, सात लाख, आठ लाख, नौ लाख, अब नहीं बन रहा। हां, बत्तीस परसेंट पूछ लो तो बन रहा है। अरे भाई, सिलेबस में साफ लिखा है ना जनसंख्या वृद्धि, ये बस थोड़ी लिखा है कि जनसंख्या वृद्धि बस आप परसेंट में बताना, नहीं पूछना मुझे परसेंट में, मुझे अंकों में पूछना है कितने लाख बढ़ोतरी के साथ सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि वाला है। क्यों नहीं पढ़ा? जनसंख्या वृद्धि को तो डिटेल में पढ़ो, पूरी जनगणना को मत पढ़ो। पर वृद्धि में कैसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं? परसेंट वाले पूछे जा सकते हैं, अंकों वाले पूछे जा सकते हैं, यहां पर ट्रेंड वाले पूछे जा सकते हैं, जनसंख्या वृद्धि जिलेवार पूछी जा सकती है। तो जनसंख्या वृद्धि को डिटेल में पढ़ो। फिर मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में कुल जनसंख्या की वृद्धि कितनी है, परसेंट बस पता है, इतना परसेंट जनसंख्या वृद्धि हुई। अब वही इस तरीके से पूछ ले, फिर क्या करोगे? फिर नहीं बन रहा। इसका मतलब क्या था? इसका मतलब है कि आपको सिलेबस पढ़ते नहीं आता या पढ़ने का तरीका गलत है। मैंने अभी कुछ दिन पहले एक सार की क्लास ली है। मैं नहीं कहता कि उसमें ये पढ़ाया वो पढ़ाया, कुछ अच्छा बुरा नहीं होता। मैं ये कहता कि एक एग्जाम की डिमांड को कोई चीज फुलफिल कर सकती कि नहीं कर सकती। आप भी कर सकते हो, हम भी कर सकते हो और हर कोई कर सकता है, पर कोई करना नहीं चाह रहा क्योंकि उसमें थोड़ी सी मेहनत लगती है और हर कोई मेहनत से बचना चाह रहा है। तो आप क्या करो, थोड़ा सा पढ़ने का आप अपना तरीका बदलो, आप देखना आपका रिजल्ट अपने आप ठीक हो गया। जनसंख्या वृद्धि आपको लगा बस इतना करना है, अरे जनसंख्या वृद्धि को तो डिटेल में पढ़ो, ये सिलेबस में है आपके। क्योंकि मैंने नहीं कहा कि मैंने जब सार्क की क्लास ली तो मैं नहीं कह रहा हूं कि सभी अंतरराष्ट्रीय या क्षेत्रीय संगठनों को सार्क के जैसा पढ़ना है, पर मैं कह रहा हूं कि जब सार्क लिखा हुआ है तो फिर सार्क को कैसे पढ़ना है ये आपको तरीका पता होना चाहिए। यहां पर पूरी जनगणना को ऐसे नहीं पढ़ना है, पर जनसंख्या वृद्धि, वितरण, घनत्व और नगरीकरण। तो जनगणना में ये वाले जो पार्ट हैं, ये चार, इनको जितने डिटेल और टाइप्स के क्वेश्चन हो सकते हैं उस फॉर्मेट में आपको पढ़ना पड़ेगा। अगर नहीं पढ़ा है तो जानबूझ के आपने अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार ली है, समझो ये। और आपको नहीं पढ़ाया गया है तो फिर समझो कि सीधे सीधे काम चोरी या मक्कारी की गई है। समझ रहे हो? इस बात को आपको समझना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आप मेहनत करोगे, ऐसा नहीं है कि मेहनत नहीं करोगे, आप मेहनत करोगे पर आपको उसका रिजल्ट शून्य मिलेगा। क्योंकि मैं क्वेश्चन ऐसा पूछूंगा या कोई पूछ ले, क्योंकि यहां पर जनसंख्या वृद्धि मेन हेडिंग के साथ लिखी हुई है सिलेबस में, तो जनसंख्या वृद्धि ऐसी पूछेगी, मध्य प्रदेश में डैश डैश जनसंख्या वृद्धि के साथ इंदौर सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि वाला जिला है, छह लाख, सात लाख, आठ लाख, नौ लाख। आप कह रहे हैं यार सर परसेंट तो पता है बत्तीस परसेंट, इसमें तुक्का मार लिया, इसका मतलब क्या, सिलेबस का क्वेश्चन गलत करके आ गए। यहां वितरण से क्वेश्चन पूछा है, आपको सिर्फ घनत्व पता है, पर मध्य प्रदेश में किस क्षेत्र में कितना घनत्व है भौगोलिक रूप से नहीं पता, क्वेश्चन नहीं बट रहा। मध्य प्रदेश में जनसंख्या का जो घनत्व है पूर्व में, पश्चिम में, मध्य में, उत्तर में, दक्षिण में कितना है नहीं पता सर, ये नहीं पता, पर हां ये पता है मध्य प्रदेश का घनत्व कितना है 2011 की जनगणना के अनुसार। 2011 की जनगणना अगर आप पढ़ोगे तो जनजातियां भी उसमें दी हुई, उसमें सब दिया हुआ है, बहुत डिटेल है वो। पर घनत्व को जब यहां स्पेशल लिखा गया है तो फिर आपका ये दायित्व बनता है कि वो पूर्व में भी पूछे घनत्व तो भी बने, परसेंट में पूछे तो भी बने, अंक में पूछे तो भी बने। उस पर फिर 50 टाइप के क्वेश्चन घनत्व बनते हैं, वो आपसे बनना चाहिए क्योंकि वो हमारे सिलेबस में लिखा है, और अगर सिलेबस में लिखा है तो हम उसको फिर जितने डिटेल में पढ़ सकते हैं उतना पढ़कर जाएंगे, फिर आपसे क्वेश्चन गलत नहीं होगा, नहीं तो ये क्वेश्चन आप गलत कर दोगे। हो गया। सोर्स, मैंने वापस से कहा, ये बात वापस से रिपीट कर रहा हूं कि आप तमाम जगहों पर भटको, पर आप ये समझो कि अगर आप पीएससी कर रहे हो तो वैलिड सोर्स आपको पढ़ने पड़ेंगे, खुद से पढ़ने पड़ेंगे, नहीं तो जो आपको पढ़ा रहे हैं उनसे पढ़ने पड़ेंगे। मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि हिंदी ग्रंथ अकादमी ही मध्य प्रदेश में हमारे पाठ्यक्रम का वैलिड सोर्स है, पता है आपको। आयोग भी इसी को मानता है। क्यों मानता है? क्योंकि मध्य प्रदेश में एक ही संस्था है जो वैलिड सोर्स उपलब्ध कराती है लिखित रूप में, वो है हिंदी ग्रंथ अकादमी। मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि भारत वाणी करके एक वेबसाइट है भारत सरकार की, उस पर छह सात सौ हिंदी ग्रंथ अकादमी की जो किताबें हैं वो अपलोड हैं, फ्री है सबको पढ़ने के लिए। तो अगर आप कोई सब्जेक्ट पढ़ते हो तो एक आध किताब तो पढ़नी ही पड़ेगी। A notes, B notes, C notes, D notes कब तक करते रहोगे? क्योंकि इन नोट्सों में इन किताबों को नजरअंदाज कर दिया गया है। कारण क्या है? कारण यह है कि इन किताबों को पढ़ते पढ़ते वो नोट्स नहीं बनते, उनको लगता फिर ये क्या बकवास है, इतनी मेहनत के बाद थोड़ी पचास रुपए की पीडीएफ बेचनी है, दस रुपए कमाने हैं, लेक्चर लेने जाना है। अगर एक किताब पढ़ेंगे तो हर दिन लेक्चर कैसे होगा? इसीलिए ये चीजें क्या कर दी गई हैं, स्किप कर दी गई हैं। तो आपको लगता है स्किप करके ही सब कुछ चलना है, नहीं, किताबें स्किप करने से कुछ नहीं चलेगा, आपको एक बार उनको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो नोट्स भी देखो, पर किताबों को एक बार तो सरसरी निगाहों से देखो कि यार ये वाली चीज स्किप तो नहीं है, ये वाली चीज है बहुत अच्छी बात, ये नहीं बनी तो चलो इसको अपडेट कर लेता हूं। मैंने अभी बताया कि खजुराहो के जो मंदिर हैं जिन पर नग्न मूर्तियां, वो हिंदी ग्रंथ अकादमी, उसमें साफ लिखा है कि ये जो मूर्तियां हैं वो शाक्त धर्म से प्रभावित हैं। अभी मैंने एक दिन क्वेश्चन पूछा तो उसका अस्सी नब्बे परसेंट ने शैव धर्म लगाया।
क्यों लगाया? क्योंकि कहीं है ही नहीं, किसी सोर्स में नहीं है। इसका मतलब है जितने सोर्स उसमें किसी ने उसको बनाने से पहले हिंदी ग्रंथ अकादमी का मध्य प्रदेश नहीं पढ़ा, तो मध्य प्रदेश फिर कहां से पढ़ा था? तो ए वाले ने बी से पढ़ा, बी वाले ने सी से, डी से, बस। तो जो नोट्सों में चल रहा वही वही है। फिर हिंदी ग्रंथ अकादमी की चीजें हमसे क्यों नहीं बन रही? तो जो एक दो फैक्ट और जोड़ते हैं नया बना देते हैं, फिर एक दो फैक्ट और जोड़े नया बना दिए, और बस इस तरीके से सर्कुलेट होते रहा, और आप बस यही अच्छा लगते रहता है। तो चीजों को थोड़ा सा समझो, क्योंकि मेहनत क्या हो रही है, जीरो हो रही है आपकी। ये देखो पिछली बार के क्वेश्चन आर्थिक सर्वेक्षण से, क्यों नहीं पढ़ते आर्थिक सर्वेक्षण? मैं दो बार से आर्थिक सर्वेक्षण आपको पढ़ा रहा हूं। सीधे क्वेश्चन आए थे, कारखानों का प्रतिशत जाओ तो मिल जाएगा, जीडीपी वाला, ये एसएलआर 25 वाला, जी ट्वेंटी वाला तो था ही, ये भी था मध्य प्रदेश सरकार की उन्नति परियोजना, एग्री जीआईएस, आर्थिक सर्वेक्षण खोलो पूरे क्वेश्चन है। मध्य प्रदेश की जनजातीय संस्कृति, अब इसमें से आपने से दो चार पांच क्वेश्चन, एक भिम्मा वाला कहां गया, एक तो ये नहीं बना था मंडवारा त्योहार, ये कुछ लोगों को दिक्कत गई थी, ठीक है। फिर इसके अलावा कहां था वो भिम्मा वाला, हाँ ये भिम्मा जनजाति मध्य प्रदेश के किन जिलों में निवास करती है। जनगणना उठाओ और आज खोलकर देखो मध्य प्रदेश की जनजाति, अनुसूचित जनजातियों की सूची जिले बार उसने दी हुई है। उसके अलावा आप इस किताब को, एक ही किताब थी, इसका मतलब क्या है कि जिसने भी बनाया, जहां से भी आपने पढ़ा, एक भी किताब को पढ़ना आपने उचित नहीं समझा, बनाने वाले ने भी नहीं। तो एक ही किताब मध्य प्रदेश हिंदी ग्रंथ अकादमी की है, मध्य प्रदेश की जनजातीय संस्कृति, और यही एक लौती किताब है मध्य प्रदेश विशेष के संदर्भ में। इसका मतलब इसको भी नहीं पढ़ा गया है, ना समझा गया है। अगर पढ़ा जाता तो फिर ये वाला कहां से, ये है सीधा लिखा हुआ है, और नेक्स्ट आगे जाएंगे तो भिम्मा। तो इसीलिए होता यह है कि जब आज जैसे ही आपका एग्जाम खत्म होता है, क्वेश्चन गलत होते हैं, फिर सब कहते हैं यहां से आया, हिंदी ग्रंथ अकादमी के स्पेस से, आर्थिक सर्वेक्षण के स्पेस से। अरे तो आर्थिक सर्वेक्षण एग्जाम होने के बाद आता है, उसके पहले भी तो आया था, तो कोई देखता क्यों नहीं उनको? क्यों? क्योंकि इसकी आप डिमांड नहीं करते हो, आपको तो पता भी नहीं है, और दूसरा आपको डिमांड भी नहीं। आपको क्या चाहिए? एक रात को पीडीएफ चाहिए, एक सुबह चाहिए, एक दोपहर चाहिए, एक शाम को चाहिए, कैसी हो उससे फर्क नहीं पड़ता, बस एक पीडीएफ आनी चाहिए।
तो भाई पीडीएफ अब ऐसी होगी, अगर 50 पेज पढ़ के एक पेज बनेगा तो आपको कल नहीं आएगी, आपको चाहिए नहीं वो। आपको क्या चाहिए, एक रात को, एक सुबह, एक दोपहर, एक शाम, बस पीडीएफ दे दो, पीडीएफ दे दो। तो इस तरीके की डिमांड में हो ये रहा है कि ऐसी चीजें जो आ रही हैं वो मिसिंग है। तो आप अपनी डिमांड बदलो, डिमांड नहीं बदल पा रहे हो तो खुद को बदलो। जो भी चीजें करते हो एक बार खुद से भी करना सीखो। भारत वाणी की वेबसाइट पर जाओ, हिंदी ग्रंथ अकादमी के पूरे सोर्स हैं। आप अपने एक यूनिट की एक किताब को चुन लो और उसमें से ये कंप्यूटर फंडामेंटल हिंदी ग्रंथ अकादमी किताब है, नहीं बनाना आपसे, क्या नहीं बना आपसे? आपसे ये भी नहीं बना यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का केंद्रीय भाग कर्नल, पढ़ो ये यूनिक्स, तिरसठ नंबर के पेज पर जाओ और वहां पर पहले ही लिखा हुआ है कर्नल। मध्य प्रदेश हिंदी ग्रंथ अकादमी का सोर्स है कंप्यूटर फंडामेंटल। आपसे फिशिंग, स्पैमिंग और स्पूमिंग, स्पूफिंग, तीसरे ना ये लिखा है स्पूफिंग, जिसमें फिशिंग और स्पैमिंग दोनों का मिक्स होता है उसको स्पूफिंग कहते हैं। बाकी सभी क्वेश्चन उसमें है। हाँ, ये मैं मानता हूं कि आप इसको नहीं पढ़ सकते, पर आपको पढ़ाने वाले, आपको चीजें देने वाले तो पढ़ सकते हैं, उनको पढ़ लेना चाहिए। पर आपकी डिमांड हो तब ना पढ़ेगा कोई। तो आप जब कोई नोट्स लेते हो, देते हो या पूछते हो तो उसमें पूछो कि भाई सोर्स क्या है इसका। अगर कोई सोर्स नहीं है तो आपने कैसे बना दिया, कुछ तो सोर्स होगा। अच्छी किताबों के नोट्स के सोर्स होते हैं और उसमें पीछे लिखे हुए आते हैं कि भाई ये किताब बनाते समय इन सोर्सों का उपयोग किया गया। आपको कोई नोट्स दिया जाता है, आप सोर्स पूछते हो कहां से बनाया, क्यों? क्योंकि उसका कोई सोर्स नहीं, जहां से मिला वहां से बना दिया, आपको दे दिया, आप खुश हो, पचास रुपए, बीस रुपए, तीस रुपए। भाई उनके सोर्स तो होंगे ना, कहां से बनाया। चलो ठीक है, हमने आपको नौवीं यूनिट दी, पर मैं बता तो रहा हूं कि इसकी नौ किताबें हैं हिंदी ग्रंथ अकादमी की, कंप्यूटर की। आपका क्वेश्चन नहीं जा रहा, वो साफ साफ लिखा हुआ है। सबसे कठिन क्वेश्चन थे इस वर्ष के, ये कर्नल, ये स्पूफिंग और तीन चार क्वेश्चन और ये करेंटली। आप जाओ उसकी किताब में पढ़ो। मार्केट में क्यों नहीं मिलती? मार्केट में इसलिए नहीं मिलती ना कि आपको ये चाहिए ही नहीं ना। आपको तो क्या चाहिए, ये नोट्स भी नोट्स जिनके कोई सोर्स नहीं है। फिर पढ़ते रहना और आखिरी में यही कहना इस बार फिर प्री तीन नंबर से नहीं बना, क्योंकि ये कोई सा क्वेश्चन नहीं बना, कर्नल भी नहीं बना, स्पूफिंग भी नहीं बना, करेंटली भी नहीं बना, तीनों क्वेश्चन क्या है, गलत हैं। तो फिर क्या पढ़कर गए थे पता नहीं, नोट्स पढ़कर गए थे किसके, उन सर के, उन अकेडमी के, उस अकेडमी के। तो भाई आप जिसके भी पढ़कर गए थे, अच्छी बात है, पढ़कर जाना भी चाहिए, देखना भी चाहिए, उसमें कोई हर्ज नहीं है, ऐसा नहीं है कि देखना नहीं है, पर एक वैलिड सोर्स भी तो होना चाहिए ना, कि नहीं होना चाहिए? होना चाहिए। या आपको पता होना चाहिए कि ये जो आप पढ़ रहे हो वो इन किताबों का निचोड़ है, सार है।
ये क्वेश्चन अगर निचोड़ होता, सार होता हिंदी ग्रंथ अकादमी का तो कर्नल बनना चाहिए था, स्पूफिंग बनना चाहिए था, या ऐसी चीजें फिशिंग बननी चाहिए थी, ठीक है, करेंटली बनना चाहिए था, पर ना निचोड़ था ना वो सोर्स थे। प्रारंभिक परीक्षा में प्रैक्टिस, चौथा कारण, प्रैक्टिस नहीं करते। सब चीजें करने के बाद फिर इस चीज से पढ़ो। मध्य प्रदेश में मध्यकालीन कला एवं संस्कृति का केंद्र रहा है उज्जैन, आशापुरी, भीमबेटका, सांची। ये क्वेश्चन पढ़ने से ज्यादा कॉमन सेंस पर आधारित है। तो जब आप प्रैक्टिस करोगे तो आप पाओगे कि आप ऐसे प्रश्नों को भी सॉल्व करने लगे हो जो डायरेक्ट आपके नॉन में नहीं है। मतलब कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जो सीधे पढ़े होते हैं, कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जो सीधे नहीं पढ़े होते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ अभ्यास से बनते हैं। बहुत सारे बच्चों को नहीं नहीं दिखता प्रश्न में, बहुत सारों को ए बी सी डी नहीं दिखता, बहुत सारों को गोले नहीं दिखते, गोले गलत करके आते हैं, फिर कहते हैं सर हमारा गोला गलत हो गया, एक नंबर से फेल कर दिया। अरे तो वहाँ गोला क्यों नहीं दिख रहा था? इसलिए नहीं दिख रहा था क्योंकि पहले प्रैक्टिस नहीं की। तो गोला गलत हुए, नहीं नहीं दिखा, विकल्प ही गलत भर दिया, पहले तो सी लगाया था फिर ए लग गया। मध्य प्रदेश में मध्यकालीन कला एवं संस्कृति का केंद्र है, कॉमन सेंस का क्वेश्चन है। क्यों? क्योंकि उज्जैन प्राचीन है, भीमबेटका पाषाणकालीन, सांची प्राचीन, आशापुरी मध्यकालीन। नहीं है पता फिर भी तो आशापुरी लगेगा क्योंकि उज्जैन प्राचीन, भीमबेटका पाषाण, सांची प्राचीन। तो सब जब प्राचीन है तो एक बस बचा मध्यकालीन। और पूछा क्या था? मध्य प्रदेश में मध्यकालीन कला एवं संस्कृति का केंद्र। तो ऐसे प्रश्न फिर क्या अभ्यास से बनने लगते हैं, तो अभ्यास नहीं करते हो। तो अगर आप इन चार चीजों पर काम करते हो तो आप देखोगे कि आपका जो है परिणाम अच्छा हो गया है प्री में, क्योंकि सबसे बड़ी चुनौती अधिकतर लोगों को जो है प्री में है। कारण क्या है? वही घिसा पिटा रवैया आपने अपना रखा है। NOTIFICATION आएगा, कैलेंडर आएगा, पढ़ना शुरू कर देंगे। स्ट्रेटजी कोई नहीं, रणनीति कोई नहीं, पढ़ना क्या है? सब कुछ पढ़ना है, बहुत कुछ पढ़ना है, जो जो आए वो वो पढ़ना है, अंड संड के फैक्ट पढ़ने हैं, पढ़ते रहो, रिजल्ट भी अंड संड। फिर ये कुछ कोर्स हैं जिनकी मुझे डिटेल देनी थी आपको। ये वीडियो कोर्स है प्रीलिम्स का, टेस्ट सीरीज और ई बुक, ठीक है। वीडियो कोर्स में वीडियो, ई बुक और 10 यूनिट टेस्ट आपको दिए जाएँगे। ये कोर्स चल रहा है, 7वीं यूनिट यहाँ पर फिनिश है और 3 यूनिट जो है अभी रनिंग में है वहाँ पर। तो डे बाय डे वो अपडेट होते जाती हैं जो भी वहाँ पर चल रही हैं। ई बुक में ई बुक दी जा रही है यूनिट 1 से लेकर यूनिट 10 तक की, और 10 वहाँ पर यूनिट टेस्ट आपको दिए जा रहे हैं ई बुक में।
टेस्ट सीरीज जो है प्रीलिम्स की, उसमें दो व्यवस्थाएं मैंने कर दी हैं, एक है फिक्स्ड और एक है फ्री। फिक्स और फ्री में क्या अंतर है? फिक्स में क्या है, जो टाइम टेबल हमने आपको दिया है कि इस डेट को ये एग्ज-, ये टेस्ट होगा, तो वो वहां पर शेड्यूल है आपका, सिर्फ उसी तारीख को 10 बजे से 12 बजे के लिए ओपन रहेगा, 2 घंटे के लिए आप खोलेंगे, उसको लगाएंगे, वो ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। फिर उसके बाद आपका रिजल्ट आ जाएगा, आप वहां पर सॉल्यूशन देख सकते हो। एक है फ्री। कुछ लोगों का ऐसा रहता है कि वो अपने अकॉर्डिंग सिलेबस, वो शेड्यूल बनाना चाहते हैं कि वो ये यूनिट आप खत्म करेंगे, इसका पेपर देंगे। तो एक नेक्स्ट फोल्डर है वहीं पर, वो है फ्री शेड्यूल टेस्ट सीरीज का। आप उसमें कुछ नहीं करना, आपको जो टेस्ट जब पसंद है आप उसको लगाना, आपके लिए वो वहां पर खुला रहेगा, वो फिक्स नहीं रहेगा। तो इस तरीके से उसमें सिलेबस कवर टेस्ट होंगे 10, जिसमें 5-5 दिन का अंतर है। आप पहला टेस्ट 5 दिन बाद, फिर दूसरा 5 दिन, तीसरा 5 दिन बाद, इस तरीके से। फिर रिवीजन, रिवीजन के लिए 2-2 दिन का टाइम दिया एक यूनिट के लिए। फिर है इवैल्यूएशन टेस्ट, जिसमें एफएलटी है 10, उसमें आपको 3-3 दिन का समय दिया हुआ है। 10 एफएलटी है, आप 3-3 दिन में पूरी यूनिट पढ़ें और एफएलटी लगाएं। ये जो वीडियो कोर्स है, ई बुक है, ठीक है, और जो आपकी टेस्ट सीरीज है, इसमें 80% जो है हिंदी ग्रंथ अकादमी की जितनी भी किताबें हैं उन सबको निचोड़ दिया गया है। जितना उसमें निचोड़ा जा सकता था वो पूरा निचोड़ दिया गया है। फिर इतना नहीं निचोड़ा कि फिर वो बहुत अति हो जाए, ठीक है, पर उतना कर दिया गया है जितना आपके इस एग्जाम के लिए जरूरी था। मैं वापस से कह रहा हूं कि 1 2 5 क्वेश्चन के लिए कभी पीछे मत भागो, आप भागो 80 से 90 क्वेश्चन जो आपके सिलेबस से आते हैं। 10 क्वेश्चन के लिए भागोगे आपकी दौड़ कभी खत्म नहीं होगी। हो सकता है जीवन भर अनवरत रूप से आपकी दौड़ चलती रहे उन 10 क्वेश्चन के लिए। तो स्मार्ट स्टडी कहती है वो करो जो आपके हित में है, उसके पीछे भागो जिस पर आप नियंत्रण रख सकते हो। तो इस पर आपका नियंत्रण है और यही आपके हित में है। तो हमारी जो स्ट्रेटजी है वो ये है कि वैलिड सोर्स का उपयोग किया जाए, चाहे टेस्ट सीरीज बनाई जा रही हो, चाहे ई बुक बनाई जा रही हो, चाहे फिर आपका वीडियो कोर्स। हमने सबसे हिदायत दी है, सख्त हिदायत है कि हिंदी ग्रंथ अकादमी की जितने भी किताबें हैं, हमारी लाइब्रेरी में 350 किताबें हिंदी ग्रंथ अकादमी की, सभी किताबों को एक बार देखकर उनके क्वेश्चन और उनके महत्वपूर्ण तथ्यों को लिया जाए और आपका फोकस इस पर हो जो बच्चों के हित में हो और सबके हित में हो, जिस पर कमांड कराई जा सकती है। 10 तथ्यों के नहीं है कि आसमान में ऐसा कौन सा पक्षी है जो रात के समय उड़ता है, नहीं, ऐसे तथ्यों को नजरअंदाज किया जाए और अगर ऐसी की कोई रिक्वायरमेंट कर रहा है तो उसके सामने हाथ जोड़ लो और कह देना कि यह आपके लिए नहीं बना है, हम छोटे मोटे लोगों को पढ़ाना जानते हैं। समझ रहे? चलो, तो आप ऐसा कुछ करते हैं तो मुझे लगता है कि बेहतर रिजल्ट आपको मिल सकते हैं, क्योंकि पीएससी में बहुत सारे ऐसे लोग मिलते हैं जो ये पूछना चाहते हैं कि रात को उस पक्षी का नाम बताओ जो उड़ते हुए खाता है, उड़ते हुए ही सो लेता है। तो मैंने सबसे कहा है कि ऐसे लोगों के हाथ जोड़ना और कहना कि हम आपके लिए नहीं बने हैं। समझ रहे हो? तो मेरी ऐसे लोगों से भी अपील है कि हम आपके लिए नहीं बने हैं। अगर आप हमसे ऐसा कुछ जानना चाहते हो कि ऐसा कोई पक्षी का नाम बताएं जो रात को उड़ते हुए सोता है, खा लेता है, पी लेता है, समझ रहे? तो इन सब चीजों के लिए आप कहीं दूसरी जगह तलाश सकते हैं और हम आपकी ऐसी किसी भी रिक्वायरमेंट को पूरा नहीं कर सकते हैं। हम सिर्फ उन लोगों के साथ हैं जो मेहनत करते हैं और रियल में मेहनत करते हैं। अगर आपके अंदर बहुत ज्यादा भटकाव है जो आपके ही नियंत्रण में नहीं है तो उसको यहां लाकर इधर उधर उलझाने और मचाने से कोई आपको फायदा नहीं मिलेगा। क्योंकि मैं बहुत दिनों से यही देख रहा हूं कि आप क्या हैं, आप पैसे देकर आप अपना अनकंट्रोल चीज यहां थोपना चाहते हैं, ठीक है। तो ऐसी चीजों को हम कंट्रोल नहीं कर सकते जिसको आप खुद ही नहीं कर रहे, क्योंकि आपके अंदर की चीजें आप ही संभाल सकते हो, हम सिर्फ आपको दिशा निर्देश कर सकते हैं। तो हमारा काम एक है, आपको अच्छा गाइडेंस देना और सही दिशा प्रदान करना। अगर आप सुधार ही स्वीकार नहीं करोगे और आप अपने उसी भटकाव को अच्छा और सर्वश्रेष्ठ मानते हो तो फिर उसमें कुछ किया नहीं जा सकता। बहुत सारे लोगों से मैं कहता हूं कि पहली यूनिट क्यों नहीं पढ़ रहे, वो कह रहे पहले का मन ही नहीं हो रहा है, क्या पढ़ना है, आठवीं यूनिट पढ़नी है। तो अभी मैंने कल परसों मेरे को एक कॉल आया, बोले आठवीं यूनिट क्यों नहीं पढ़ा रहे? मैंने कहा आठवीं यूनिट करंट अफेयर है, वो सबसे लास्ट में पढ़ाएंगे। बोले नहीं सर, हमको अभी करंट अफेयर ही पढ़ना है। तो ऐसे लोगों का हम कुछ नहीं कर सकते और ऐसे लोगों से हम हाथ जोड़ते हैं हमेशा के लिए। अब जिसको आज आठ ही यूनिट पढ़नी है तो उसको आज आठ यूनिट नहीं पढ़ाई जाएगी, वो पढ़ाई जाएगी एग्जाम के आसपास। तो आप चाहे ई बुक देखेंगे आठवीं यूनिट की तो नहीं मिलेगी, वीडियो देखेंगे तो भी आठवीं यूनिट के आपको नहीं मिलेंगे। टेस्ट सीरीज में अगर आठवीं यूनिट उस दिन आ गई है, अगर एग्जाम से पहले अभी कभी एक महीने में, तो आपको जरूर उसमें क्वेश्चन दिखना शुरू हो गए होंगे। पर अगर आप चाहेंगे कि आज ही वीडियो मिले, आज ही उसमें ई बुक क्यों नहीं है आठवीं की, तो नहीं मिलेगी। वो आपको दो महीने डेढ़ महीने पहले ही एग्जाम के दिखेगी आठवीं यूनिट की वीडियो और उसकी ई बुक भी। चार महीने का करंट अफेयर स्किप करके नहीं पढ़ाया जा सकता, पर आपको पढ़ना है तो आप देख लें।
तो और जो भी नियम शर्तें रहते हैं वहां पर स्पष्ट रूप से लिखे हुए हैं, उनको भी आप एक बार पढ़कर ही कोर्स को देखें और परचेस करें। चलो, सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं उम्मीद करता हूं ना कि आप अपने आप का जो भविष्य है ना उसको भी सही डायरेक्शन में देख पाओ कि हमको जाना कहाँ है और यही रास्ता आपके लिए सही है। अगर आप भटक चुके हो तो खुद से संभलो, नहीं संभल पा रहे हो तो किसी एक अच्छे व्यक्ति के दिशा निर्देश में आप जाओ, मिलो। मैं अपनी नहीं कह रहा हूं, कोई होगा आपका जो आप जिसकी बात आप मानते होगे। अभी प्री में हो ये रहा है ना कि आप लोग मन से करने लगे हो, अकेडमी की जरूरत नहीं है आपको, पर आपका कोई ना कोई तो एक व्यक्ति ऐसा होगा जो आपका अच्छा सोचता होगा। हो सकता है कोई पुराना टीचर हो, मित्र हो, दोस्त हो, आपसे ऊपर वरिष्ठ जो आपका सिलेक्शन ले गया हो या नहीं ले गया हो, फिर भी उसके पास अनुभव हो। उससे एक बार आप अपनी गलतियों पर बात करो, उसको बताओ और फिर इनको स्वीकार करो। मैं हमेशा कहता हूं पहले सामान्य हो जाओ, क्योंकि सामान्य से ही चीजें क्या होती हैं, विशिष्ट होती हैं, विशिष्ट से सामान्य नहीं होती हैं। तो आप अपनी गलतियों पर चर्चा नहीं कर रहे हो, किसी के सजेशन सुझाव को स्वीकार नहीं कर रहे हो, तो फिर आप रूढ़ हो जाओगे। और कहा जाता है जो चीज जितनी रूढ़ होती है उतनी जल्दी मिट जाती है। तो थोड़ा सा इस बात पर ध्यान देना, गौर करना और आगे बढ़ना।